हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आप सभी का मेरे YouTube channel ayurvedic ali में स्वागत है। दोस्तों, हम आज बात करेंगे किसी पेड़ के पत्ते के बारे में और उसके फ़ायदे की और उसके नुकसान की। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये है वो पत्ते, देख लीजिए आप, ये है छोटे-छोटे पत्ते हैं, देखिए, ठीक है। और इनको मतलब यहाँ हमारे राजस्थान के अंदर मतलब जो सीकर ज़िला वहाँ पे इनको मतलब अपनी भाषा में बोलते हैं कुंपल बोलते हैं इनको। ये देखिए आप, इनको कुंपल बोला जाता है। अब आप लोग क्या बोलते हैं वो देख लेना। तो ये छोटे पत्ते इन कुंपलों के साथ में लगे हुए होते हैं। और आगे मैं आपको बताऊंगा ये किस पेड़ के पत्ते हैं और इनका फ़ायदा क्या है, किन बीमारियों में ये काम आते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं। ध्यान से सुनना, वीडियो को ध्यान से सुनना और ध्यान से देखना अच्छी तरह। ये पत्ते देख लीजिए आप, किसी और पेड़ के नहीं ले लेना, मैं आपको आगे बता दूंगा ये पेड़ कौन सा है। तो ये जो पत्ते हैं इनको मतलब खाने का तरीका क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो अगर किसी को भी, चाहे वो बच्चा हो या बूढ़े हो, अगर उनके पेट के अंदर कीड़े पड़ गए हैं, जो खराब बैक्टीरिया है वो पैदा हो गए हैं, उनको नष्ट करने का काम करते हैं ये कुंपल, ये पत्ते। और जिनको शुगर की बीमारी है उनके लिए तो ये रामबाण इलाज है। अब हम क्या करते हैं, जैसे ही बीमार हुए सीधा चले डॉक्टर के पास और वो एलोपैथिक दवाइयाँ खा खा के अपना बेड़ा गर्क कर लेते हैं। जो चीज़ें हमारे पास मौजूद है, जिनका पैसा भी नहीं लगता है, उन चीज़ों से ही हमारा इलाज हो सकता है अगर हमें मालूम हो तो। अब मैंने बताया आपको कि मतलब ये जो पत्ते हैं ना, ये कुंपल वगैरह, इनको क्या करना है, खाने का तरीका इनका यही है कि इनको सुबह पहली सुबह ही कुछ खाना पीना नहीं है, उससे पहले ये छोटे-छोटे पत्ते या कुंपल आपको चबा चबा के खानी है, जिनके पेट में कीड़ा है और जिन माता बहनों को या भाइयों को जिनको शुगर की बीमारी है उनके लिए तो ये बेहतरीन औषधि है। इनको चबा चबा के खाना है सुबह खाली पेट।
अच्छी तरह से चबा चबा के खा लेना इनको, मतलब आपको ज़्यादा नहीं लेना है। ये जो मैंने इतने, ये देख लो आप, ये कितने हो सकते हैं, इतनी मात्रा के अंदर बस आपको ये पत्ते चबा चबा के खाना है। उसके बाद आपको कोई पानी पूनी कुछ भी नहीं पीना है दस पंद्रह मिनट के लिए। फिर उसके बाद करना क्या, आपको गुनगुना पानी, ध्यान से सुन लीजिए और ध्यान से वीडियो को देखिए, इससे बहुत फ़ायदा होने वाला सभी का। गुनगुना पानी लेना है, उसको मतलब गुनगुने पानी का सिर्फ एक कप, एक कप लेना है और पी लेना है। ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पीना है। उसके बाद आधे घंटे तक कुछ भी खाना पीना नहीं है। आप देखोगे सिर्फ महज पाँच से सात दिन के अंदर आपको खुद महसूस हो जाएगा कि मतलब हमें शरीर के अंदर पता चल जाएगा कि कुछ तो फ़ायदा हो रहा है हमें, यानी सौ परसेंट फ़ायदा होने वाला है आपको। अब जिनको शुगर है उनको भी इसी तरह खाना है। जिनको शुगर कितनी भी पुरानी हो चाहे उनको भी इसी तरह से खाना है इसे। और इसका बेनिफिट देखोगे आप, आप रोज़ जांच कर लेना, रोज़ अगर आप पॉसिबल हो तो। जिस दिन पत्ते खाए ठीक है, उस दिन मैंने जो तरीका बताया आपको, दस पंद्रह मिनट बाद आपको गुनगुना पानी एक कप पी लेना है। उसके बाद आधे घंटे तक कुछ खाना पीना नहीं है। उसके बाद आप शाम को अपनी शुगर की जांच करा लेना। उसी वक्त आपकी जब जांच होगी ना, पहले शुगर कितनी थी उसकी जांच करा लेना, फिर देखना वो शुगर कम हुई हो जाएगी। और ऐसे लगातार इसका उपयोग करने से मात्र और मात्र सिर्फ पंद्रह से बीस दिनों के अंदर शुगर एकदम नॉर्मल हो जाएगी। और जिनके पेट में कीड़े हैं उनका दस से पंद्रह दिन के अंदर सारे बैक्टीरिया जो कीड़े वगैरह हैं वो सब खलास हो जाएंगे। और इसका फ़ायदा दांतों को भी, मसूड़ों को भी मिलेगा, जब चबा चबा के खाएंगे ना तब। और इसके अंदर ये तो मैंने बता दिया एकदम ताज़ा पत्ते हैं, ताज़ा कुंपले हैं उनके बारे में। अगर आप चाहे तो इस पेड़ के सूखे पत्ते, सूखे पत्ते होते हैं जो पीले पीले होते हैं, उनको आप इकट्ठा कर लीजिए और उसको मतलब मिक्सी के अंदर पीस लेना है सूखो पत्तों को। उसके बाद एक लीटर के अंदर कम से कम ये मान लो आप सौ ग्राम से लेके ये डेढ़ सौ ग्राम तक वो पत्ते लेने हैं आपको और उस पानी के अंदर डाल देना है, उनको पीस के डाल देना है। उस पानी को आप सिर्फ सात दिन के लिए छोड़ दे ऐसे ही। कोई प्लास्टिक का बर्तन यूज़ नहीं करना आपको, प्लास्टिक की चीज़ें नहीं करनी, स्टील की भी नहीं करनी है। आपको जो यूज़ करना है वो तांबे की चीज़ यूज़ करनी है, तांबे की चीज़ यूज़ करनी है। उसके अंदर सात दिन छोड़ दीजिए, उसके बाद रोज़ खाली पेट उस पानी को पीना शुरू कर दीजिए। जितना आप बना सकते हो बना लीजिए, जितना आप पी सकते हो मतलब उतना पी लीजिए। तो ये जो कीटाणु और ये शुगर और इसके साथ जो शरीर के अंदर या ऊपर एलर्जी है वो भी सारी ख़त्म हो जाएगी। और जो हमारी किडनी वगैरह, लीवर वगैरह, जो भी हमारा ऑर्गन्स है वो सब की एकदम सफाई भी हो जाएगी। इसका बेनिफिट ये मिलेगा। हम कर रहेंगे तो शुगर को और कीटाणु के लिए, लेकिन इसका फ़ायदा इस तरह भी हो जाएगा। मतलब फ्री का इलाज है ये, फिर भी हम लोग पता ही नहीं करते हैं। पहले कौन सी ये दवाइयाँ चलती थी, पहले भी तो मतलब वैद्य वगैरह होते थे, वो मतलब इसी इन पेड़ों की पत्तियों से, इन औषधियों से, आयुर्वेदिक चीज़ों से ही तो मतलब इलाज करते थे। आज भी वही चीज़ें है, लेकिन हमें पता नहीं है बस। तो इस पेड़ के बारे में आपको बता दूं, इस पेड़ का नाम है, इसे है इधर मतलब neem बोला जाता है। neem का जो पेड़ होता है ना, उसके ये कुंफल और ये पत्ते हैं छोटे, उनको आपको यूज लेना है, ध्यान रखना neem का पेड़ है। neem का जो पेड़ होता है ना, ये उनके पत्ते हैं। तो आपको मालूम नहीं है, आप अगर नेट वगैरह पे सर्च करेंगे, विदेश में खास करके यूरोप कंट्रियों के अंदर इस neem की इतनी ज़रूरत है कि उनको भी पता चल गया रिसर्च करने के बाद कि मतलब ये neem के पत्तों का वो neem तो पूरा ही बेनिफिट देने वाला है। ये देख लो आप, neem का पूरे का ही मतलब वो हमारे लिए एक एंटीबायोटिक है। ये देख लो आप, मतलब neem का जो पेड़ है ना वो औषधीय गुणों से भरा पड़ा हुआ है। अगर मान लो किसी को मतलब शरीर पे खाज खुज खुजली वगैरह जो भी है, गर्म पानी के अंदर neem ke patte डालिए, उससे नहाइए, वो एलर्जी मिट जाएगी। इनको खाएंगे पिएंगे, इस तरह यूज़ लेंगे तो मतलब हमारे शरीर से सारी बैक्टीरिया, जो गंदे बैक्टीरिया वो भी ख़त्म हो जाएंगे और हमारी जो शुगर की बीमारी है वो भी ख़त्म हो जाएगी और हमें हमारे जो ऑर्गन्स है वो भी सारे के सारे क्लीन हो जाएंगे एकदम।
तो ध्यान रखना, खाने का तरीका मैंने आपको बता दिया है और आगे मैं एक वीडियो लेके आऊँगा आपके लिए, उसके अंदर जो शुगर से रिलेटेड कितनी भी शुगर की पुरानी बीमारी हो उसके अंदर जो उपयोग की दो चीज़ें होगी उनके बारे में मतलब आपको बताऊंगा। पहले ही दिन से, पहले ही दिन से आपको जब करोगे दो घंटे के अंदर अंदर आपको खुद महसूस हो जाएगा शुगर के बारे में। तो आपकी शुगर ख़त्म करनी है तो मेरा अगला वीडियो ज़रूर देखिए, जड़ से शुगर ख़त्म हो जाएगी। तो आज ही के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे वीडियो आपको कैसे लगते हैं उसके लिए एक प्यार भरा अच्छा सा कमेंट कीजिए।